आज हम उन खिलाडियों की बात करेंगे जिनने भारतिय क्रिकेट का स्थर और उच्छा कर दिया नमस्कार मेरो हुन मुरकर फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूँ वे देखो प्रिजन्स वाड़ गुगली में पावर भाइपल बॉक्स मीडिया अंटेन्मेंट, क्लोथिंग पार्टनर दिविड और गिफ्टिंग पार्टनर विवा कंसेप्स 1930 में शायद ही किसीने विजय हजारे का नाम सुना था विजय हजारे उस वक्त मीडियम पेस गेंद बाज माने जाते थे पर आगे जाकर भारत के भरोसे मन बल्ले बाजों में से एक बन गये विजय हजारे महराष्टे के लिए खेला करते थे और मिडियम पेस गेन बास होने के वज़े से और नमबर साथ या नमबर आट पे बल्ले बाजी किया करते थे लेकिन बड़ोदा के खिलाब एक मैच में कैप्टन ने उन्हें नाइट वोच में के रूप में उपर बल्ले बाजी करने को कहा और विज़े हजारे ने एक शानदार शतक जड़ दिया उसी दिन उन्हें दोरा शतक भी जड़ दिया दिन के अंत तक विज़े हजारे दोसो बीस पे नाबाद थे खेल खतम होने के बाद कैप्टन देउधर उनके पास पहुँचे और उन्हें कहा विजए तुम्हें ट्रिपल सेंचूरी बनाने का शांदार मोका है अगले ही दिन विजए हजारे ने एक शांदार ट्रिपल सेंचूरी जड़ दी और first class cricket में triple century लगाने वाले वो भारत के सबसे पहले खिलाडी बन गए आजादी से पहले एक बापू थे जोनोंने अंग्रेजों के नाम पे बहुत दम कर रखा था 1964 में एक दूसरे बापू थे जोनोंने अंग्रेजों को cricket के मैदान पे बहुत परिशान किया 11 जनवरी 1964 मदरास Cricket Association के मैदान पे इंडिया और इंग्लेंड के वीच में एक टेस्ट मैच खेला गया और बापू नारकर्नी ने लगा अतार 21 मेडन ओर डाले जो कि एक विश्व रिकॉर्ड भी है बापू नारकर्नी के 32 ओर के स्पेल में उन्होंने 27 मेडन ओर डाले और बिना कोई विकेट लिए उन्होंने सिर्फ 5 रंज दिये बापू नारकर्नी का 21 मेडन ओर का ये विश्व रिकॉर्ड आज तक किसी ने नहीं तोड़ा आज भी विश्व रिकॉर्ड बापुनार करनी के नाम पे ही है 1982 और 83 पाकिसान दोरे में पाकिसान धुरंदर गेन बाजो के वज़े से काफी सारे भारती खिलाडी घायल हो चुके थे और कराची में आखरी टेस्ट मैच से पहले सुनिल गवासकर के पास सलामी बल्ले बाजो की कमई थी सुनिल गवासकर सीधा जाके रवी शास्त्री के पास पोचे और उन्हें ओपनिंग करने को कहा ये सुनके रवी शास्त्री भी चोग गया क्योंकि प्रमुख रूप से वो एक लेफटाम स्पीन गेन बास थे पर रवी शास्त्री ने चुनोंटी के तौर पेज से स्विकार किया रवी शास्त्री ने बला उठाया और मैदान में नए बॉल का सामना करने पहुच गया उन्होंने घंटों तक बल्लेबाजी की और बायाहात के चोट के बावजुद उन्होंने 128 रंगी शानदार पारी खेली और नमबर 10 पर बल्लेबाजी करने वाला बल्लेबाज भारत के सबसे सफल सलामी बल्लेबाजों में से एक बन गया ये कहानी है 1996 के जब पाकिस्तान और शीलंका के बीच में नेरोबी में एक मैच खेला जाना था और मैच से पहले शाहिद अफ्रीदी के पास अच्छे बल्ली की कर्मी दी उस वत वकार उनीस उनके पास पहुचे और उन्हें अपना बल्ला दिया जो कि सचिन दंडूल करने उन्हें तौफे में दिया था शाइद अफ्रीदी वो ही बल्ला लेके बल्ले बाजी करने मैदान पे पहुचे और 37 गेंदों में 11 चपके और 6 चोके लगाते हुए सबसे तेज शतक बनाने का विश्वर रिकॉर्ड अपने नाम कर दिया आगे जाके ये विश्वर रिकॉर्ड कोरें अंडर्सन ने अपने लाम कर दिया जिन्होंने 35 गेंदों में शतक चड़ दिया एसी अंसुरी कहानिया लेके लोटूंगा में मेरे शोग वाड़ गुगलिंग तिल देन इस रोहन मुरकर साइनिंग और जल्दी से वोई देखो को सब्स्राइब करो इस वीडियो को लाइक भी करो और इस वीडियो को शेर भी करो और आपके पास ऐसी अंसुनी कहानिया है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करो मैं उसे अपने शोग में शामिल करने की पूरी कोशिश करूगा